नमस्कार दोस्तों, भारतीय किसान यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यूरिया की संपूर्ण जानकारी के बारे में, जिसमें हम दोस्तों बात करेंगे कि यूरिया का फसल पर क्या काम है, फसल की किस अवस्था पर यूरिया का प्रयोग करना चाहिए वह किस अवस्था पर नहीं करना चाहिए, इसकी डोज क्या है आदि बातों के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों यूरिया में छियालीस परसेंट नाइट्रोजन पाई जाती है, यानी 100 किलो यूरिया में छियालीस किलो नाइट्रोजन पाई जाती है। दोस्तों नाइट्रोजन यानी यूरिया के काम की बात करें तो यह पौधे में हरापन लाता है, पुष्पन में सहायक होता है, नई पत्तियों का विकास करता है, फूलों का विकास करता है तथा दोस्तों पीलापन भी दूर करता है। दोस्तों नाइट्रोजन यानी यूरिया की आवश्यकता पौधे में बुआई से लेकर पुष्पन तक पड़ती है। अतः दोस्तों इसका प्रयोग बुआई से लेकर पुष्पन तक तीन भागों में करके देना चाहिए। दोस्तों बात की जाए यूरिया की पौधे पर कमी की पहचान की, तो इस प्रकार पुरानी पत्तियों पर पीलापन दिखाई देता है जो बाद में ऊपर चढ़ता जाता है। वही दोस्तों पौधा झाड़ीनुमा रह जाता है, यानी पौधे का विकास सही नहीं होता है। दोस्तों अगर बुआई के समय अपन डीएपी या बारह बत्तीस सोलह दे रहे हैं तो उस समय यूरिया न देवे, बाद में यूरिया की मात्रा को दो भागों में करके एक बार वानस्पतिक अवस्था में और एक बार फूल आने समय देवें। दोस्तों फल बनते समय एवं फसलें पकते समय यूरिया देने पर उनकी उपज में भारी कमी आती है। अतः दोस्तों फलन के समय या पकते समय यूरिया की मात्रा न देवे। दोस्तों चावल को छोड़कर बाकी सभी फसलों में यूरिया प्रयोग के शीघ्र बाद सिंचाई कर देनी चाहिए। दोस्तों चावल में यूरिया प्रयोग करने से पहले सारे खेत के पानी को निकाल देना चाहिए, बाद में यूरिया का प्रयोग करना चाहिए, बाद में दो दिन बाद वापस पानी खेत में भरना चाहिए। दोस्तों यूरिया का खड़ी फसल में स्प्रे करने पर बहुत ही शानदार अच्छा रिजल्ट आता है। इसके लिए यूरिया की स्प्रे की डोज 6 ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से रखें। दोस्तों फसलों में प्रयोग की गई यूरिया की मात्रा की आधी ही पौधे को मिल पाती है, आधी सूर्य की रोशनी व ज़मीन में पानी के द्वारा रिस जाती हैं। दोस्तों पौधे को ज़्यादा से ज़्यादा यूरिया की मात्रा मिले इसके लिए आपको 80 परसेंट वाला सल्फर उसमें मिलाकर खेत में प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। इस वीडियो को लाइक करें व नीचे बने लाल रंग के बटन को दबाकर भारतीय किसान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि खेती बाड़ी व किसानों से जुड़ी जानकारी सबसे पहले आपके मोबाइल में पहुँच सके।